Hey everyone, my name is Jagat and I welcome you all in my video. So आज की जो हमारी वीडियो है ये बड़ी ही एक अच्छी सी छोटी सी ट्रिक होने वाली है। इसमें मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आपकी जो ईमेल अकाउंट है, ये जो Gmail आपका अकाउंट है, उसमें आप अलग अलग व्यक्ति का अलग अलग नाम से एक फोल्डर बना सकते हैं या किसी अलग कंपनी का अलग नाम से एक फोल्डर बना सकते हैं। इसमें आपके जो काम है वो काफ़ी ज़्यादा ईजी हो जाता है। इससे आप क्या कर सकते हैं कि जो भी आप अगर आप कोई किसी कंपनी में काम करते हैं और उसमें अलग अलग आ, मतलब किसी व्यक्ति का जो आपके पास मेल आता है और उनके आप अलग नाम से फोल्डर बनाना चाहते हैं, तो इस वीडियो में आप सीख सकते हैं कि कैसे आप उनके नाम के फोल्डर बना सकते हैं और उनके जितने भी आपके पास आपका जितने भी आपके पास ईमेल जितने भी आए हुए हैं उनको आप उनके नाम के फोल्डर में डाल सकते हैं। या आपके पास कोई ऐसे जो ईमेल्स हैं जो मतलब स्कैम होते हैं या फिर आप मतलब जो यूज़फुल नहीं होते हैं उनको भी आप बड़े ही आराम से इसमें डाल सकते हैं। तो इसी के बारे में मैं आज आपको बताऊंगा। तो चलिए चलते हैं हम सीधा अपने डेस्कटॉप पे। और एक चीज़ और मैं इसके साथ ही बता देना चाहता हूँ, जो ये वाली ट्रिक होने वाली है, ये वाली ट्रिक होने वाली है आपके पीसी से रिलेटेड। अगर आपके पास पीसी है तो आप इसे आराम से कर पाएंगे और मोबाइल वाली जो ट्रिक होगी और और भी बहुत सारी नई नई ट्रिक मैं आपके लिए लाता रहूंगा अपने इसी चैनल पर। तो चलिए अब चलते हैं मेरे सीधे Gmail अकाउंट पर। ये मेरे विंडो पे जो आप देख रहे हैं ये है मेरा पुराना एक बहुत ही Gmail अकाउंट और इस पे अब मुझे क्या करना है कि जो मेरे लिए यूजफुल आ, बिल्कुल भी ईमेल्स नहीं है उनका ही नाम का मैं अलग फोल्डर बना देना चाहता हूं, ताकि मैं अगर मुझे लगता है कि मुझे इसमें कुछ करना चाहिए तो मैं देख लूँ, नहीं तो मैं उनको डिलीट कर दूं बाद में कभी भी। तो मैं सीधा क्या करूँगा, इस पर मैं आऊँगा, जैसे मेरे लिए गूगल असिस्टेंट वाले जो मेल है मैं इनको सेलेक्ट कर लूँगा। ये देखिए मैंने काफ़ी सारे जो ईमेल्स हैं मैंने इनको सेलेक्ट कर लिया है। अब मैं इसमें क्या करूँगा, फोल्डर बनाने के लिए मैं जाऊँगा सीधा यहाँ पर, जहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे लेबल्स लिखा है, इस पर मैं क्लिक करूँगा और आने के बाद मैं करूँगा क्रिएट न्यू, जिस भी नाम से मैं बनाना चाहता हूँ। तो मैं इसमें लिखूंगा not useful. तो not useful मेरे लिए यूजफुल ये नहीं है, तो मैं सीधा करूँगा क्रिएट पर क्लिक। और अब आप देखेंगे कि यहाँ पे not not useful नाम से एक फोल्डर बन गया है लेफ्ट साइड में। ये देखिए यहाँ पर मेरे जो जितने भी मेल हमने सेलेक्ट किए थे वो सभी के सभी मेल यहाँ पर आ चुके हैं। अब बात करते हैं कि अगर आपके पास बाद में ऐसा कोई मेल आता है उसको आप कैसे इसमें डालेंगे, तो उसके बारे में भी मैं आपको बता देता हूँ साथ ही साथ। जैसे मान लीजिए ये मेरा एक अर्पण नाम से है और मैं इसको भी इसी में डालना चाहता हूँ क्योंकि ये मुझे लगता है कि मेरे लिए यूज़फुल नहीं है। तो जैसे एक गाना है, अब मैं क्या करूँगा, सीधा जाऊँगा अपने फिर से इस लेबल वाले फोल्डर पर और इस पर मैं क्लिक करूँगा not useful, और मैं जो मेरी अपडेट्स वाला है इस पर से मैं इसे हटा दूंगा, नहीं तो वो उसमें भी चला जाएगा। तो इस पर मैं करूँगा क्लिक अप्लाई पे।
अब वो मेरा सीधा के सीधा इसमें मेरे वो मेल जितने भी थे सभी चले गए हैं। जैसा आप देख सकते हैं इसमें नीचे यहाँ पर सभी आ चुके हैं। अगर आप ऐसा करना चाहते हैं कि आप एक ही मेल को दो फोल्डर या दो से ज़्यादा फोल्डर में डालना चाहते हैं तो वो भी बहुत ज़्यादा ईजी है। उसमें सीधा आपको क्या करना है, इस पर आप क्लिक करेंगे, जैसे ये गूगल, इस पर आप क्लिक करने के बाद जितने भी मान लीजिए आप इनको आ, ये जैसे not useful, social promotions, इनमें आप डालना चाहते हैं किसी एक ही मेल को, तो उसमें आप बड़े आराम से क्लिक करने के बाद अप्लाई कर सकते हैं, वो उसमें सीधा चला जाएगा। तो ये एक छोटी सी ट्रिक थी। मैं आशा करता हूँ कि आपको जो ये ट्रिक थी बहुत अच्छी लगी होगी। मैं ऐसी आपके लिए कुछ नई और अच्छी सी ट्रिक्स लाता रहूँगा जो आपके काम को काफ़ी ज़्यादा ईजी बना देगा। तो अगर आप अभी तक मेरे इस वीडियो को देख रहे हैं तो मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तब तक के लिए मिलते हैं हम किसी और वीडियो में। जय हिंद।